हेलो फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करेंगे एलिजेरिन डाई के बारे में। इसको हम वन टू डाईहाइड्रोक्सी एंथ्राक्विनोन भी कहते हैं। बात करते हैं इसके Synthesis की। तो देखिए, सबसे पहले एंथ्राक्विनोन का सल्फोनेशन फ्यूमिंग H2SO4 की प्रेजेंस में इस टेम्परेचर पर करवाते हैं तो एंथ्राक्विनोन का सल्फोनिक डेरिवेटिव बनता है। अब इसकी रिएक्शन NaOH के साथ करवाते हैं तो इससे सोडियम सॉल्ट बनेगा और जब इसको सोडियम क्लोरेट या पोटेशियम क्लोरेट के साथ इस टेम्परेचर पर अंडर प्रेशर में फ्यूज करते हैं तो इससे ये कंपाउंड बनेगा और इसकी रिएक्शन जब HCl के साथ करवाते हैं तो उससे एलिजेरिन डाई का फॉर्मेशन होता है। अब देखिए, इस पर्पस के लिए जो एंथ्राक्विनोन यूज किया जाता है उसको फ्रीडेल क्राफ्ट्स रिएक्शन के थ्रू ऑब्टेन किया जा सकता है। इसके लिए हम थैलिक एनहाइड्राइड की रिएक्शन बेंजीन के साथ एल्यूमिनियम क्लोराइड की प्रेजेंस में करवाते हैं या फ्रीडेल क्राफ्ट्स असाइलेशन करवाते हैं तो उससे ऑर्थोबेंजोइल बेंजोइक एसिड का फॉर्मेशन होता है और इसकी रिएक्शन जब सल्फ्यूरिक एसिड के साथ करवाई जाती है तो उससे एंथ्राक्विनोन ऑब्टेन होता है। अब देखिए, एलिजेरिन की बात करें तो ये ग्लूकोसाइड के फॉर्म में मेडर रूट में प्रेजेंट होता है, जिसको हम रबर थायरिक एसिड कहते हैं। अब रबर थायरिक एसिड का जब एसिडिक या एंजाइमेटिक हाइड्रोलाइसिस करवाया जाता है तो उससे एलिजेरिन और ग्लूकोज ऑब्टेन होता है। अब बात करते हैं एलिजेरिन की फिजिकल प्रॉपर्टीज की। तो देखिए, एलिजेरिन एक रूबी रेड कलर का क्रिस्टलाइन कंपाउंड होता है जो कि हीट करने पर सब्लिमेट हो जाता है। ये हो जाएगी इसके लिए मेल्टिंग पॉइंट की वैल्यू। अब सॉल्युबिलिटी की बात करें तो एलिजेरिन वाटर और अल्कोहल में इनसॉल्युबल होता है, लेकिन एल्कलीज में हाईली सॉल्युबल होता है और सॉल्युबल होके पर्पल सॉल्यूशन बनाता है। अब यूजेज की बात करें तो एलिजेरिन का यूज परगेटिव के फॉर्म में किया जाता है या हम कह सकते हैं लैक्सेटिव के फॉर्म में किया जाता है। देखिए, लैक्सेटिव की बात करें तो ये स्टूल सॉफ्टनिंग कंपाउंड होता है।